नमस्कार। कल हम लोगों ने एक मनी की सीरीज़ स्टार्ट की, उसमें मनी की हिस्ट्री के बारे में हम लोग पढ़ रहे थे कि पैसा जो हम अभी यूज़ करते हैं वो कहाँ से आया, उसका ओरिजिन क्या है, कहाँ से शुरुआत हुई और क्यों पैसा आज इस तरीके से है जैसा हमको दिखता है। तो it is like पैसे के बारे में हम जान रहे हैं, मनी के बारे में हम जान रहे हैं, उसकी हिस्ट्री के बारे में। कल के वीडियो में से कुछ याद है? कल जो हमने पैसे के बारे में पढ़ा था उसमें क्या क्या पढ़ा था?
मुझे याद है क्यों बार्टर सिस्टम काम नहीं किया था क्योंकि इतना ज़्यादा लोगों को प्रोसेस करना पड़ रहा था रेट्स तो उससे दिक्कत हो रही थी।
हम्म हम्म बार्टर सिस्टम करेक्ट हाँ।
वहाँ पे अलग अलग ट्राइब्स में जैसे होता था तो वहाँ फेवर का चलता था लेकिन कहीं दूसरी जगह की बात आ जाती थी तो वहाँ पे बार्टर सिस्टम जैसे तुम मुझे सामान दे रहे हो तो फिर वो सामान का सिस्टम रह, रहता था शुरू में।
हाँ। करेक्ट, बार्टर सिस्टम था, वो फेथ और ऑब्लिगेशन एंड रेसिप्रोसिटी पे काम करता था, लेकिन स्ट्रेंजर्स के साथ वो नहीं चल पाता था, इसीलिए दिक्कत होती थी बार्टर करने में। फिर जब उनको लगा कि एक हमें यूनिवर्सल पैसा डिज़ाइन करना है तो उसमें क्या चीज़ इंपॉर्टेंट थी, क्या चीज़ों का ध्यान रखा गया कि क्या बेसिस हो,
कि वो इजीली
एक तो इजी टू कैरी हो।
करेक्ट, इजी टू कैरी हो, यहाँ से वहाँ ट्रांसपोर्ट कर सकें।
और
अगर पैसे की वैल्यू है, कोई फार्मर है उसको यहाँ खेत बेचना है तो कोई ऐसी चीज़ उसको मिले जिसको वो दूसरी जगह ले जाके अगर दे तो वहाँ पे वो नई ज़मीन, नया घर खरीद सके, तो उसको कैरी करना पड़ेगा वो चीज़, तो कैरी कर सके। Secondly easy to store, हाँ इकट्ठा भी कर सके, इकट्ठा करना और कैरी करना।
easy to store हो।
लास्ट हमने यहीं तक पढ़ा था, इसके आगे आज कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। How does money work, पैसा काम कैसे करता है, आज हम लोग इसकी शुरुआत करते हैं। Cowrie shells and dollars have value only in our common imagination. जो वो कौड़ियाँ थी काउरी शेल्स, उसकी और डॉलर की वैल्यू जो है वो वैल्यू क्यों है? क्योंकि हमारे दिमाग में उसकी वैल्यू है, हमारे हिसाब से हमारे माइंड के अंदर वो बहुत कीमती चीज़ है, इसीलिए हम उसको वैल्यू करते हैं।
यही स्पेन के लोगों को गोल्ड की वैल्यू थी।
हाँ, गोल्ड की वैल्यू थी, लेकिन वो वैल्यू आई कैसे धीरे धीरे करके, इसके बारे में आज हम जानेंगे, हिस्ट्री समझेंगे कि क्यों हम किसी चीज़ को वैल्यू करने करते हैं और फिर वो कैसे सिक्के जो हैं सब लोग इस्तेमाल करने लगते हैं। और जैसे हो सकता है किसी के लिए सोना इंपॉर्टेंट हो और किसी के लिए गेहूं, तो फिर लेकिन कॉमन लैंग्वेज कैसे बन जाती है? धीरे धीरे सभी सोना इंपॉर्टेंट होने लग गया सबके लिए। पिछले 1000-2000 साल में एक यूनिवर्सल निकल के आया। क्यों आज डॉलर पे सब लोग विश्वास रखते हैं? क्यों आज मतलब एक सोना सभी के लिए इंपॉर्टेंट हो गया, चाहे वो कोई रशिया में हो, चाहे अमेरिका में या इंडिया में। तो आज उसी हिस्ट्री को हम लोग थोड़ा सा और आगे बढ़ाएंगे उसी सीरीज़ में।
तो काउरी शेल्स एंड डॉलर्स की जो वैल्यू है वो बेसिकली हमारी इमेजिनेशन में है। Their worth is not inherent in the chemical structure of the shells and paper or their colour or their shape. ऐसा नहीं है कि उनकी शेप बहुत अलग है, कलर बहुत अलग है या उसके अंदर बहुत वैल्यू है इसलिए हम उसे वैल्यू कर रहे हैं। वो हमारे दिमाग में उस चीज़ की वैल्यू है, इसीलिए चाहे वो काउरी शेल्स हो या डॉलर हो वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। In other words, money isn't a material reality, it is a psychological construct. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। मनी ऐसा नहीं है, ऑथर कहते हैं कि बाहर की दुनिया की कोई दुनिया में कोई रियलिटी है, वो हमारे दिमाग में एक वैल्यू है, वही इम्पॉर्टेंट है, हमारे दिमाग की जो वैल्यू है। अच्छा, ये चीज़ हम आज भी अगर देखते हैं तो किस चीज़ में अप्लाई होती है? एक एग्जाम्पल, कॉमन एग्जाम्पल, जैसे कि सपोज़ हमारे घर के सामने कोई घर बिक रहा है, तो उसकी कीमत कौन डिसाइड करता है? एक तो गवर्नमेंट रेट होते हैं, बट एक्चुअली में गवर्नमेंट रेट पे कोई अपना घर बेचता नहीं है, सब लोग अपने हिसाब से कीमत लगाते हैं। तो एक तो हो गई उसकी रियल वैल्यू जो कि गवर्नमेंट के हिसाब से पेपर पे, ऑन पेपर होगी, बट वो नहीं होती, एक्चुअल वैल्यू उससे बहुत ज़्यादा होती है। तो लोग जब घर बेचते हैं या लैंड बेचते हैं तो वो ये देखते हैं कि उसकी लोकेशन क्या है, क्या उसके लिए ढेर सारे बायर्स उनको मिल रहे हैं, क्या उसके आसपास फैसिलिटीज़ अच्छी हैं, क्या वो एरिया पॉश है, क्या वहाँ पे बिजनेसेस खुल रहे हैं, शॉप वॉप खुल रही हैं, तो बहुत से, क्या वो पीसफुल एरिया है रहने के लिए। तो बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से उसकी वैल्यू बढ़ जाती है। तो वैल्यू एज सच घर की वैल्यू नहीं है, और बहुत सारी चीज़ें मिला के उसको इम्पॉर्टेंट कर देती है। तो इसी तरीके से ऑथर कह रहे हैं मनी जो है वो उसकी वैल्यू इसलिए है क्योंकि हमारे दिमाग में हमने उसको वैल्यू दे रखी है। It works by converting matter into mind. Basically बाहर का मैटर हमारे माइंड में कन्वर्ट हो गया है। But why does it succeed? Why should anyone be willing to exchange a fertile rice paddy for a handful of useless cowrie shells? Why are you willing to flip hamburger, sell health insurance or babysit three obnoxious brats when you can, when all you get for your exertion is a few pieces of colored paper? अब ऑथर कह रहा है ऐसा क्यों है कि कोई आदमी काउरी शेल्स अगर उसे बोरा भर के मिल रहे हैं तो वो अपना फर्टाइल खेत बेच रहा है, खेत की तो वैल्यू ज़्यादा है, उन कौड़ियों की क्या कीमत। या फिर आप अपना टाइम जब किसी बेबी सिटिंग करते हो तो तीन दुष्ट बच्चों के साथ पूरा दिन बिताते हो जो आपका सर और टाइम पूरा खा जाते हैं, फिर भी आप करते हो क्योंकि उसके बदले में आपको कोई हरे हरे नोट्स मिलते हैं। तो ऐसा क्या है उसके अंदर, उसकी वैल्यू क्या है, वही ऑथर पूछ रहा है। क्या चीज़ है जिसको हम इतना मानते हैं।
People are willing to do such things when they trust the figment of their collective imagination. हम सब लोगों की इमेजिनेशन में, खाली मेरी या वैभव या मेरी या श्रीश की नहीं, और भी बाकी लोगों की इमेजिनेशन में उस नोट की बड़ी कीमत है। तो हम सब की इकट्ठी इमेजिनेशन में उस नोट की कीमत है, इसीलिए उसके लिए हम वो भी काम करने को तैयार हैं जो हमें पसंद नहीं है। जैसे अगर मैं अब पढ़ाई कर रही हूँ, चाहे मुझे पसंद नहीं है, तो मैं किसी कारण से कर रही हूँ ना, तो हम वो काम भी करते हैं जो हमें नहीं भी पसंद है, क्योंकि हमारे माइंड में और दूसरों के माइंड में भी उस चीज़ की वैल्यू है। Trust is the raw material from which all types of money are minted. हर तरीके का पैसा किससे निकल के आता है? ट्रस्ट से, हमारे विश्वास से। वो जो हम माइंड में ट्रस्ट कर रहे हैं किसी चीज़ पे, वहीं से निकल के आता है। When a wealthy farmer sold his possession for a sack of cowrie shells and traveled with them to another province, he trusted that upon reaching his destination, other people would be willing to sell him rice, house and field in exchange for the shell. तो उसने भरोसा किया ना, वही भरोसा हम सबको होता है। जैसे उस आदमी ने, फार्मर ने भरोसा किया कि मैंने अगर खेत बेच दिया, मेरे पास बोरा भर के शेल्स आ गए, मैं दूसरी जगह जाऊंगा, तो वो भरोसे के साथ जा रहा है ना, ट्रस्ट के साथ जा रहा है कि वहाँ जाके मैं और ज़मीन खरीद लूँगा, नया घर खरीद लूँगा। तो एक तरह से उसको ट्रस्ट है उस काउरी शेल्स पे। Money is accordingly a system of mutual trust and not just any system of mutual trust. ऐसा नहीं है कि मनी कोई ऐसा वैसा म्यूचुअल सिस्टम ऑफ ट्रस्ट है, ये एक सिस्टम बना हुआ है भरोसे का। Money is the most universal and most efficient system of mutual trust ever devised. आज तक दुनिया में लोग अगर एक दूसरे पे भरोसा करते हैं तो वो केवल केवल मनी के फॉर्म में। लोगों का रिलीजन अलग है, लोगों का कल्चर अलग है, लोगों की थॉट प्रोसेस अलग अलग है, लेकिन उसके बावजूद लोग एक कॉमन चीज़ पे भरोसा करते हैं पूरी दुनिया में, और वो है मनी। सो मनी कोई छोटा मोटा सिस्टम नहीं है। Money is the most universal, पूरी दुनिया में जानने वाला, एंड मोस्ट एफिशिएंट, और सबसे बेहतर तरीका है म्यूचुअल ट्रस्ट का, एक दूसरे के ऊपर भरोसा करने वाला सिस्टम जो डिज़ाइन हुआ है आज तक दुनिया में। What created this trust was a very complex and long-term network of political, social and economic relations. वही वो ऑथर कह रहा है, बहुत लंबे समय से कैसे चीज़ें बदली हैं, उससे एक पूरी दुनिया का सोशल सिस्टम बदला, पॉलिटिकल सिस्टम बदला, इकोनॉमिक सिस्टम बदला। इकोनॉमिक मतलब रुपए का आदान प्रदान, रुपए पैसा। पॉलिटिकल्स मतलब कौन रूलर है, किसकी गवर्नमेंट है, एंड सोशल मतलब सोसाइटीज़ में लोग कैसे रहते हैं, सो, सोशल सिस्टम कैसे बिहेव करते हैं। तो पूरी दुनिया में जब ये सारे सिस्टम्स बदले, तब ये धीरे धीरे करके म्यूचुअल ट्रस्ट का सिस्टम निकल के आया। Why do I believe in the cowrie shell or gold coin or dollar bill? Because my neighbour believes in them. हम लोग उस पर इसलिए भरोसा करते हैं इन सब चीज़ों पे, पैसे पे, क्योंकि हमारा पड़ोसी भरोसा कर रहा है।
And my neighbour believes in them because I believe in them. और मेरा नेबर क्यों बिलीव कर रहा है? क्योंकि मैं भरोसा कर रहा हूँ। तो एक तरह से हम दोनों को म्यूचुअल भरोसा हो गया, उसको भी भरोसा है, मुझे भी भरोसा है, तो हम दोनों को एक दूसरे से ट्रस्ट हो गया कि हाँ पैसे के ऊपर, वो पैसे की वजह से है trust. And we all believe in them because our king believes in them and demands them in taxes, and because our priest believes in them and demands them in tithes. अब खाली ऐसा नहीं है कि मैं और मेरा पड़ोसी एक दूसरे पे भरोसा कर रहे हैं, या मैं, मैं भी पैसे पे भरोसा कर रहा हूँ, मेरा पड़ोसी भी, हमारा राजा भी उन पे भरोसा कर रहा है। जब सरकार हमसे टैक्स ले रही है तो वो भी तो पैसे के फॉर्म में ले रही है, और हमारा जो प्रीस्ट है मंदिर में पुजारी, वो भी तो हमसे पैसा ले रहा है। तो हर कोई भरोसा कर रहा है, इसीलिए हम भी भरोसा कर रहे हैं। इन द सेंस सब लोग मान रहे हैं किसी चीज़ को। Take a dollar bill and look at it carefully. You will see it is simply a colored piece of paper with the signature of the US Secretary of the Treasurer on one side and the slogan In God We Trust on the other. अब किसी भी नोट को उठा के देखो, जैसे इसने डॉलर की बिल की बात बताई, एक डॉलर, वन डॉलर उठा के देखो, उसमें साइन किया हुआ है एक जो यूएस ट्रेजरर है, सेक्रेटरी, उसका साइन है, और एक जगह लिखा है in God we trust. India में अलग है नोट पे, हम लोग जो भी लिखते हैं सत्यमेव जयते, या उस पर एम्बलम है, या गांधी जी का बना है कुछ नोटों पे। तो एक तरह से हम लोग उस पर भरोसा नहीं कर रहे, हम लोग उसलिए इस उस पर भरोसा कर रहे हैं कि हमारी सरकार उस पर भरोसा कर रही है, हमारी सरकार हमसे टैक्सेस ले रही है भाई उसी फॉर्म में, इसलिए हम लोग उस पर भरोसा कर रहे हैं। So we accept the dollar in payment because we trust in God and US Secretary of the Treasury. हम भगवान में भी भरोसा कर रहे हैं और वो जो सेक्रेटरी है जिसके सिग्नेचर्स हैं उस पर भी भरोसा कर रहे हैं। The crucial role of trust explains why our financial systems are so tightly bound up with our political, social and ideological system, and why financial crises are often triggered by political development, and why the stock market can rise or fall depending on the way traders feel on a particular morning. अब ये भरोसे वाला सिस्टम है ना, इसीलिए जब कंट्री की सरकारें बदलती हैं तो उनके जो करेंसी है उसका वैल्यू ऊपर या नीचे चला जाता है इंटरनेशनल मार्केट में, क्योंकि सारे सिस्टम्स एक दूसरे के साथ इतनी टाइटली जुड़े हैं, पॉलिटिकल सिस्टम जुड़ा है। अब ये भरोसे पे ही तो चल रही है पूरी दुनिया, देखा जाए तो हम लोगों को सबको एक कॉमन पैसे पे भरोसा है, इसीलिए जब कोई किसी का भरोसा तोड़ती है, कोई कंट्री या कंपनी, जैसे वो, अ, स्टॉक मार्केट को पूरा पूरा क्रैश हो जाता है तो कंपनी की, कंट्री की पूरी पूरी इकोनॉमी नीचे चली जाती है, स्टॉक मार्केट उठता है, इकोनॉमी उठ जाती है, तो सब भरोसे का ही खेल है। इसीलिए जब सोशल सिचुएशन बदलेगी किसी कंट्री की, इवन सरकारें बदलती हैं तब बदल जाता है, कंपनियों में सीईओ चेंज हो जाते हैं, सब बदल जाता है। तो सुबह ट्रेडर्स आज मा-, कहते हैं ना मार्केट का सेंटिमेंट क्या है, सेंटिमेंट मतलब इमोशन, तो कहने की बात है, लेकिन एक्चुअली में देखा जाए तो ये ट्रस्ट और सेंटिमेंट से बड़ी-बड़ी स्टॉक मार्केट्स और मनी की जो है ये सब रूल हो रही हैं, मनी के जो बाज़ार हैं जहाँ ट्रांजैक्शंस होते हैं।
Initially, when the first version of money was created, people didn't have this sort of trust. So it was necessary to define as money things that had real intrinsic value. शुरू से शुरू करते हैं। शुरू में ऐसा नहीं था। जब पैसा शुरू शुरू में लाया गया तो उनको लगा यार कोई ऐसी चीज़ को पैसा बनाना चाहिए जिसके अंदर खुद में अपनी वैल्यू हो। So history is first known money. पूरी दुनिया का हिस्ट्री का पहला मनी क्या था? Sumerian barley money is a good example. It appeared in Sumer around three three thousand B C. B C मतलब जीसस क्राइस्ट से भी तीन हज़ार साल पहले एक जगह थी सुमेर, वहाँ पे सबसे पहले पैसा इंट्रोड्यूस किया गया।
बिफोर क्राइस्ट।
और पैसे में क्या इंट्रोड्यूस किया गया? बार्ले, जौ। जौ नहीं उगाते हैं वो जो खेतों में उगता है, वो जौ को पैसे की तरह बनाया गया क्योंकि जौ की वैल्यू थी, लोग खाते थे भाई, खाने की चीज़ है तो इसका मतलब वो वैल्यूएबल है, तो उसको पैसे की तरह यूज़ किया गया। सो पहला एक तरह से बहुत फर्स्ट एग्जाम्पल पैसे का ले तो Sumerian barley money. Just as writing developed to answer the needs of intensifying administrative activities, so barley money developed to answer the needs of intensifying economic activity. अब राइटिंग क्यों आई? राइटिंग की शुरुआत इसलिए हुई, राइटिंग लोगों ने पेपर्स में रखा जिससे कि चीज़ें सिस्टम बने, उसमें स्टोर हों। भाई एक चीज़ कॉन्स्टिट्यूशन है, संविधान, वो लिखा गया है, वो रखा गया है, वो ओरली नहीं पास हो रहा, उसको प्रॉपरली लिख के, तो जैसे राइटिंग बनाई गई, लिखा गया जिससे कि एडमिनिस्ट्रेशन के काम चल सके, भाई रूल्स रेगुलेशंस है, उसी तरीके से पैसे को लाया गया कि इकोनॉमिक एक्टिविटी, लेन देन, आदान प्रदान चीज़ों का एक्सचेंज, ये स्मूथली हो सके। Barley money was simple barley, fixed amount of barley grains used as universal measure for evaluating and exchanging all other goods and services. इसी तरीके से कोई भी गुड्स लेना है, सर्विस लेनी है, तो बार्ले को, जौ को पैसे की तरह यूज़ किया जाता था। The most common measurement was the sila equivalent to रफली वन लीटर, मतलब एक लीटर जौ एक सिला के बराबर, इस तरह से उन्होंने मापदंड रखा। Standardized bowls each, bowls each capable of containing one sila were mass produced so that whenever people needed to buy or sell anything, it was easy to measure the necessary amount of barley. कटोरे बनाए गए एक एक लीटर के, भाई एक सिला है तो दस कटोरे तो मतलब दस सिला, ऐसे करके। Salaries too were set and paid in silas of barley. किसको कितनी सैलरी मिलेगी? तुम्हारे को हंड्रेड सिला ऑफ बार्ले, मतलब सौ कटोरे जौ, तुम्हारी सैलरी इतनी, ऐसे करके डिसाइड था। A male labourer earned sixty silas a month, female labourer thirty silas. तो जो मजदूर होते हैं, मेल को सिक्सटी मिलेंगे, फीमेल को थर्टी सिलाज मिलेंगे। इसी तरीके से सबकी सैलरी डिसाइड हुई।
तो ऐसा नहीं था कि वो जो बारले या जौ मिलता था वो एक आदमी को जो मिला है वो पूरा का पूरा खुद ही खा जाएगा, बट वो उसको यूज़ करता था और चीज़ें खरीदने के लिए। जैसे अब उसको मसाले चाहिए, तेल चाहिए, कुछ और सामान चाहिए, कपड़े चाहिए, तो वो उसको एक्सचेंज करके वो ले लेता था।
वही जैसे हम पैसों के साथ करते हैं।
Exactly exactly. लेकिन वो पहला मनी था, Sumerian barley money was the kind of Jesus से भी तीन हज़ार साल पहले जो फर्स्ट टाइम आया था। लेकिन अब उसके साथ प्रॉब्लम यही थी कि हमने उसके अंदर इनहेरेंट वैल्यू तो है, लेकिन अगर बारले को फिर वही प्रॉब्लम की राइस की तरह कि अगर स्टोर करके रखना हो तो ख़राब हो जाएगा, ट्रांसपोर्ट करना हो तो ढेर सारा लेके जाना यहाँ से वहाँ, तो स्टोरेज ट्रांसपोर्ट उसमें भी प्रॉब्लम थी उसमें। So humans can't, humans can eat it barley को, but it was difficult to store and transport barley, same problem आई। खा तो सकते हैं लेकिन ट्रांसपोर्टेशन और स्टोरेज दिक्कत। फिर नेक्स्ट क्या आया, the real breakthrough in monetary history occurred when people gained trust in money that lacked inherent value but was easier to store and transport. अब लोगों ने कहा भाई वो तो बात ठीक है कि इसके अंदर अपनी खुद की वैल्यू होती है, हम उसे खा सकते हैं। असली ब्रेक थ्रू, बड़ी डिस्कवरी आई जब हमने एक ऐसी चीज़ को पैसा मा, मा, मान लिया जिसके अंदर खुद की वैल्यू नहीं है, जैसे सिल्वर। शुरू में सिल्वर का वैल्यू आया, सिल्वर को पैसे की तरह यूज़ किया गया। अब सिल्वर ना तो हम खा सकते हैं, ना सिल्वर के अंदर अपनी कोई इनहेरेंट वैल्यू है, लेकिन सिल्वर ने क्योंकि ईजी टू स्टोर और ईजी टू ट्रांसपोर्ट है, इसीलिए बार्ले के बाद सिल्वर इंट्रोड्यूस हो गया। Such money appeared in ancient Mesopotamia in the middle of third millennium BC. Third millennium BC मतलब मिलेनियम इज लाइक हंड्रेड ईयर्स ना, तो थ्री हंड्रेड,
हम्म। सेंचुरी होता है हंड्रेड तो।
तो मिलेनियम क्या है?
लेकिन
मिलेनियम इज टू थाउजेंड, थाउजेंड्स हो गया एग्जैक्टली, मिलेनियम इज थाउजेंड्स।
हम्म हजार साल।
हाँ, तो इसका मतलब वही third millennium BC before Christ, तीन हज़ार साल, जब पहली बार सिल्वर शकल आए, सिल्वर की चीज़ें बनी। Silver shekel was not a coin but eight point three three grams of silver. वो सिक्का नहीं था, वो eight point three gram three three grams of silver था। Unlike barley sila, silver shekel had no inherent value. Silver shekel की कोई अपनी वैल्यू तो थी नहीं। You can not eat, drink और clothe yourself in silver, and it's too soft for making useful tools also. Ploughshares or sword of silver would crumple. But when they are used for anything, silver and gold into jewelry, crowns and other status symbol, luxury goods that member of particular culture identify with high social status, their value is purely cultural. लेकिन सोने चांदी की वैल्यू इसलिए शुरू हुई क्योंकि सोना चांदी लोग जो लग्जरी वाले लोग थे, जो हाई स्टेटस के लोग थे, वो अपने लिए ऑर्नामेंट्स, ज्वेलरी, जब आप फोर्ट या म्यूजियम्स में जाओगे ना तो वहाँ आज भी रखी होती हैं सिल्वर की चेयर, पूरी सिल्वर की चेयर रखी हुई है। हम लोग फोर्ट में गए थे घूमने, सिल्वर का ड्रेसिंग टेबल है, उसका शीशा पूरा सिल्वर से कवर्ड है। तो सिल्वर को स्टेटस और लग्जरी में गोल्ड और सिल्वर को माना जाता था। राजे महाराजे सब गोल्ड सिल्वर नहीं यूज़ करते थे, तो उसकी कल्चरल वैल्यू थी, भाई हाई क्लास के लोग गोल्ड और सिल्वर यूज़ करते हैं या पहनते हैं, उसकी ज्वेलरी या उसको ऑर्नामेंट्स या वो सब चीज़ें यूज़ करते हैं। लेकिन उसमें प्रॉब्लम क्या थी, उसके सिक्के तब तक नहीं आए थे, सिल्वर के शेकल्स बने थे जिसमें 8.33 ग्राम्स था। Set weight of precious metals you eventually gave birth to coins. और सबसे पहला कॉइन बोलते हैं, first coins in history were struck around 640 BC। अब हम हज़ारों से हंड्रेड्स में आए, 640 before Christ by King Alyattes of Lydia in western Anatolia. ये जगहें भी उस ज़माने की अलग अलग है, उस ज़माने में रीजन्स ही अलग अलग थे। These coins had a standardized weight of gold or silver and were imprinted with the identification mark. The mark testified to two things. First, it indicated how much precious metal the gold contains. Secondly, it identified the authority that issued the coin and that guaranteed its content. Almost all coins in use today are descendants of Lydian coins. तो वो जो किंग अलाइटस ऑफ लिडिया था, उन्होंने पहली बार कॉइन इंट्रोड्यूस किए। अब कॉइन से दो चीज़ें पक्की हो गई, एक तो वेट सेट हो गया, भाई एक कॉइन का वेट इतना है। दूसरा, कॉइन के ऊपर फ़ोटो चिपकी होती थी राजा की, तो ये होता था कि भाई राजा ने इस कॉइन को अथॉरिटी दी है यूज़ करने के लिए। हम्म, चूँकि फ़ोटो थी उसके ऊपर किंग की, इसलिए वो उसकी वैल्यू पक्की मानी गई। Coins had two important advantages over unmarked metal ingots. First, the latter had to be weighed for every transaction. Second, weighing the ingot is not enough. How does the shoemaker know that the silver ingot I put down for my boots is really made of pure silver and not of lead covered by the outside? Coins help solve these problems. अब जब शेकल्स हैं, इनगॉट्स होते थे सिल्लियाँ, मोटी मोटी स्लैब, तो अब किसी को क्या पता कि अंदर कुछ और भर रखा हो, बाहर से कवरिंग चढ़ा रखी हो, तो हमें कैसे भरोसा होगा। कॉइन्स ने वो सब प्रॉब्लम सॉल्व की। फिक्स वेट का बनाया कॉइन और उस पर राजा की सील होती थी, तो पता चलता था कि हाँ ये ऑथेंटिक है, नकली नहीं है, असली है। So the mark imprinted on coins testified to their exact value so that shoemaker doesn't have to keep a scale on his cash register. And most importantly, the mark on the coin is signature of political authority that guarantees the coin value. अगर राजा का फोटो है कॉइन पे तो इसका मतलब राजा ने गारंटी ली है कि ये कॉइन असली है, इसकी वैल्यू है, मैं बोल रहा हूँ, है ना। तो किसी ने एक तरह से कहते हैं ना गारंटी ली। जब हम बैंक में जाते हैं लोन लेने तो कहते हैं ना बैंक किसी की गारंटी लेकर आओ, मतलब अगर तुम लोन नहीं भरोगे तो हम उससे वसूल लेंगे। ये होता है गारंटी का मतलब कि अगर आ, मैंने तुम्हारे लिए गारंटी दी है, तुमने दस लाख का लोन दिया, तुम दो साल तक किश्तें भरते हो, फिर तुम डिफ़ॉल्ट कर जाते हो, किश्तें बंद कर देते हो, तो अगर मैंने गारंटी दी है तो बैंक मुझसे लेगा पैसा, वो कहेगा तुमने गारंटी रखी है, तुम लाओ पैसा। तो एक तरह से जब राजा ने अपनी फ़ोटो दी तो राजा ने गारंटी ली उस कॉइन की।
The shape and size of the mark varied tremendously throughout history, but the message was always the same. Shape और साइज मार्क पे अलग हो सकता है कॉइन पे, लेकिन मैसेज क्या था? I the great king so and so give you my personal word that this metal disc contains exactly five grams of gold. तो पाँच ग्राम का सिक्का है सोने का, तो मैं राजा जिसकी फ़ोटो है वो तुम्हें कह रहा है कॉन्फिडेंस से कि इसमें पाँच ग्राम का सोना ही है, है ना। एक तरह से फ़ोटो से मतलब उसने अपनी अथॉरिटी दे दी उस कॉइन को। If anyone dares counterfeit this coin, अगर किसी और ने इस पे बनाने की कोशिश की या नकली, कहते हैं कि अगर आप पैसा छापते हो ना, जैसे गवर्नमेंट के पास पैसा छपता है, अगर कुछ लोग नकली पैसा छापते हैं जैसे हम मूवीज़ में देखते हैं कुछ, तो ये सबसे बड़ा क्राइम माना जाता है। तो इसीलिए अगर कोई नकली कॉइन बनाता था तो वो सबसे बड़ा क्राइम होता था राजा के against. So if I anyone dares counterfeit this coin, it means he is fabricating my own signature, which would be a blot on my reputation. I will punish such a crime with the utmost severity. तो अगर किसी ने नकली बनाने की कोशिश की कॉइन, तो मैं उसको सजा दूंगा। ये सब एक तरह से मान लिया गया है जब राजा की फ़ोटो उस कॉइन पे लग गई है तो, है ना, तो कोई उसको और, और कोई नहीं बनाएगा सिवाय राजा के। So that's why counterfeiting money has always been considered much more serious crime than other acts of deception. कोई भी धोखाधड़ी से ज़्यादा अगर आपने पैसा बनाने की कोशिश की नकली, वो सबसे बड़ा जुर्म है, क्राइम है। Counterfeiting is not just cheating, it's a breach of sovereignty, an act of subversion against the power, privileges and person of the king. मतलब तुमने राजा से गद्दारी की। अगर तुमने नकली पैसा बनाया तो तुमने उस देश के राजा या पॉलिटिकल सिस्टम जो है उससे गद्दारी की है, तो तुम्हारा क्राइम छोटा मोटा नहीं है धोखाधड़ी का। माना जाएगा कि तुमने सबसे जो टॉप का बंदा है उसके खिलाफ तुमने कुछ गल, गलती करी है। So it is like a big crime faking money या मेकिंग फॉल्स मनी।
जो फ्रैंक एबगनेल करता था, स्पीलबर्ग की जो फिल्म थी catch me if you can, उसमें भी वही यही करता है।
हाँ हाँ हाँ, नोट छापता है ना वो Catch me if you can में, तो वही है, अगर आप पकड़े जाते हो तो इट इज़ लाइक रियली।
हाँ।
और हमेशा ऐसा होता है जो लोग नकली नोट बनाते हैं ना, वो नोट कभी भी वैसे नहीं बन सकते जैसे कि ओरिजिनल नोट होते हैं।
हम्म।
हमेशा साइंस और सिम्टम्स होते हैं कि जो बंदा जानता है वो कैच कर लेगा, बिकॉज वो ऐसा गवर्नमेंट ने कर रखा है कुछ सिस्टम्स उसमें कुछ कुछ चीज़ें कि वो कोई और रेप्लिकेट नहीं कर पाएगा कितना भी कोशिश करे। उसमें कुछ कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो रेप्लिकेट नहीं होती हैं। So people can make out fake money fake ही है। The legal term is lese majesty, violating majesty, and was typically punished by torture and death. पुराने ज़माने में अगर किसी ने नकली सिक्के बनाने की कोशिश की तो लीजे मैजेस्टी मतलब तुमने राजा के खिलाफ गद्दारी की है, तो टॉर्चर करके मार दिया जाएगा अगर ऐसा किया तो। As long as people trusted the power and integrity of the king, they trusted his coin. जब तक लोगों को राजा की पावर में उसकी इंटीग्रिटी, मतलब ये सही राजा है और ये अथॉरिटी दे रहा है, जब तक उसमें विश्वास था तब तक कॉइन पे भी भरोसा रहेगा।
Total strangers could easily agree on the worth of a Roman denarius coin because they trusted the power and integrity of the Roman emperor whose name and picture adorned it. अब रोमन किंग्स जो थे रोम के, वो सबसे one of the most powerful kings हुए हैं हिस्ट्री के। जैसे जूलियस सीजर का हम नाम पढ़ते हैं, और भी कई रोमन किंग्स थे, कहते हैं बहुत पावरफुल किंग्स थे। जब रोम जाते हैं यूरोप में घूमने तो वहाँ पे अभी भी बड़ी पुराने स्ट्रक्चर्स और बहुत इस तरह की चीज़ें हैं विच टेल्स वो कि वहाँ की रॉयल्टी के बारे में। बट ये कह रहा है कि जब रोमन, रोम में उन्होंने दिनार, दिनारियस कॉइन निकाले थे, दिनारियस कॉइन से बाद में दिनार्स बनी। दिनार्स जान, सु, नाम सुना सुना है? दिनार, दिरम, जो अभी भी अरेबिक कंट्रीज फॉलो करती हैं। तो ये दिनारियस कॉइन्स रोमन एम्पायर से चले आ रहे हैं बहुत पुराने टाइम से। In turn the power of the emperor rested on the denarius. Just think how difficult it would have been to maintain the Roman Empire without coins if the emperor, if the emperor had to raise taxes and pay salaries in barley and wheat. राजा के लिए भी तो आसान हो गया, उसको भी सैलरी देनी है, सब करना है, तो कॉइन्स ने सबका काम ईजी कर दिया। जब रोम में बड़े-बड़े एम्परर्स ने रूल किया, टैक्सेस कलेक्ट करना था तो अब वो बार्ले में और उसमें टैक्सेस थोड़ी की कलेक्ट करता, कहाँ स्टोर करता, ईजी हो गया, मनी हो गया। तो So it would have been equally difficult to maintain the empire if the inhabitants of the city of Rome believed in gold coins, but the subject population rejected this belief, putting their trust instead in cowrie shells, ivory beads or rolls of cloth. So ये कह रहा है कि किसी भी पैसे का सक्सेस इस पे भी डिपेंड करता है इक्वली कि राजा के लिए तो ईजी था, बट लोगों को अभी उस पर भरोसा पूरा हो। सोचो राजा ने कॉइन निकाल दिया, लोग अभी भी बार्टर सिस्टम चला रहे हैं, तो फिर उसकी वैल्यू ही क्या रह गई। So people have to believe in it. मतलब जब तक लोगों का भरोसा उस पर नहीं आया तब तक वो जो पैसा था वो सक्सेसफुल भी नहीं माना गया। ठीक है, तो फिर इसको आज फिनिश करते हैं। और मनी की और इंटरेस्टिंग हिस्ट्री के लिए आगे और भी इंपॉर्टेंट बड़ी अच्छी अच्छी चीज़ें हैं, फिर वो कल कवर करते हैं। ठीक है, चलो थैंक यू।